नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों आज जो वीडियो रहने वाली है आप सभी लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाली है। दोस्तों मैंने amazon से Canon 200D Mark II order किया था, ये आप पैकेट देख सकते हैं। लेकिन जब हमने इसकी अनबॉक्सिंग की, इस पैकेट को ओपन करके देखा तो मैं आपको दिखाता हूं कि इसके अंदर हमें क्या मिला। ये आप देख सकते हैं, ये perfume के चार पैकेट मिले हैं। लगभग जो canon 200D की रेट है डबल लेंस के साथ वो पैंसठ हज़ार रुपये के लगभग है, और सिंगल लेंस के साथ जो हमें पड़ा था वो सैंतालीस हज़ार पाँच सौ का पड़ा था। लेकिन फ़िलहाल में उसकी रेट बढ़ चुकी है, लगभग बावन हज़ार रुपये का ऑनलाइन में मिल रहा है और ऑफलाइन मार्केट की बात करें तो पचपन हज़ार रुपये तक का मिल रहा है। तो हमें ये मिला। सबसे पहले मैं आपको प्रॉपर अनबॉक्सिंग वीडियो दिखाता हूँ जिसमें प्रॉपरली हमने इसको खोल के देखा था, प्रॉपर इसकी अनबॉक्सिंग की थी और जिसमें ये निकला है। तो उस वीडियो को देखते हैं। तो दोस्तों अभी मैं वॉइस ओवर बाद में कर रहा हूँ, जब वीडियो हमने पहले ही बना ली थी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये बिल लगा है, बिल क्लियर नहीं है। आ, ये पहले ही ऐसी वाइट टेपिंग की थी जिससे ये बिल क्लियर नहीं दिख रहा था। और पैकिंग पूरी थी, अच्छे से पैक किया हुआ ये पैकेट आया था। चारों तरफ से मैंने रोटेट करके दिखाया चीज़ थी, इसलिए हमने भी पूरा चारों तरफ से अच्छे से रोटेट किया, सारी वीडियो में दिखाया। और उसके बाद हमने इसको साइड से देखने के बाद बिल्कुल हमें अच्छी सी पैकिंग दिखी, तो हमने चाकू से इसे साइड से काट दिया था। दोनों साइड से हमने चाकू से बड़ी आसानी से इसे काट दिया था, तो इधर साइड से भी, और फिर हमने बीच से काट के बीच में जो जगह दिखी हमें हमें देखा यहाँ से ओपन आसानी से हो सकता है, तो हमने यहाँ से पूरा ये फाड़ दिया, जिससे हमने सोचा कि बीच में से ओपन करके हम इसके अंदर जो भी प्रोडक्ट होगा उसे निकाल लेंगे। फिर जब हमने ये ओपन किया, ओपन करने के बाद ये वाइट कुछ गत्थे दिखे, ये हमने जब हटाए साइड में देखा तो हमें देखा कि ये क्या है इसमें perfume टाइप में। तो मेरे को भी स्टार्टिंग में बड़ा अजीब लगा कि ऐसे कैसे आ, camera ऐसा कैसा। तो मैं देख रहा इसे कि ये तो कुछ और ही है। जब मेरा छोटा भाई बोलता है कि ये तो perfume है, मैंने जो वॉइस ओवर की है अभी पीछे की वॉइस हटा दी है, तो मेरी फैमिली वाले कह रहे ये क्या है, तो भाई ने बताया कि ये तो perfume है। तो ऐसा हुआ। अभी हम चलते हैं एक बार फेस वीडियो पर, और इसके अंदर मैंने देखा तो कुछ भी नहीं, बिल भी नहीं दिया, जो बिल दिया जाता है वो भी नहीं है। तो चलिए अब आगे हम फेस वीडियो में चलते हैं। तो फिलहाल में दोस्तों आपने वो अनबॉक्सिंग वीडियो देख ली होगी और आपने क्लियरली देखा होगा जब हमने ये पैकेट ओपन किया उसके बाद हमने ट्रैकिंग आईडी मैच की, ऑर्डर आईडी मैच की कि क्या यह वही प्रोडक्ट है जो हमने ऑर्डर किया है। आपको मैं बताना चाहूँगा, सुबह सुबह जैसे ही डिलीवरी बॉय हमारे गेट पे आया तो हमने बताया कि ऐसे ऐसे हमारे ये सामान है, लेकिन जब हमने ये पैकेट पकड़ के देखा तो हमें फील हो गया था कि इसके अंदर कुछ और है, क्योंकि इसमें इतना वेट नहीं है। कैमरे में काफ़ी ज़्यादा वजन होता है, उसके मुकाबले इसमें इतना ज़्यादा वेट नहीं था। तो हमें जब ही शक हो गया था कि इसके अंदर कुछ और भेजा है। अब आप एक बात मान के चलो कि 300-400 रुपये का सामान अगर आप भेज रहे हो, कोई सैंतालीस हज़ार पाँच सौ रुपए की ऑनलाइन शॉपिंग कर रहा है, उसके बाद ये चीज़ हमें भेजी जाती है, तो इनके साथ कौन लोग शॉपिंग करेंगे आगे से। तो मैं सभी जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं उन लोगों से मैं यही कहना चाहूँगा कि जितनी महंगी चीज़ें हों वो आप मार्केट से ख़रीदिए या उन सेलर से ख़रीदिए जिनकी रेटिंग अच्छी हो, जिनके रिव्यू अच्छे हों, उन लोगों से ख़रीदिए। और मेरी तो यही राय रहेगी, अगर आप मार्केट से ख़रीदो तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, वरना आपको ऐसी चीज़ें मिलेंगी कि आप साठ हज़ार पैंसठ हज़ार रुपये खर्च करो और उसके बाद ऐसे perfume आपको देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों amazon जैसी बड़ी कंपनी को ये बात ध्यान रखनी चाहिए कि कोई इंसान साठ पैंसठ हज़ार रुपए का आइटम केवल तुम्हारे नाम के भरोसे खरीद रहा है और उसके बाद आप ये प्रोडक्ट उन्हें थमा रहे हो, ये पाँच सौ रुपये की चीज़ दे रहे हो, तो आगे कैसे लोग शॉपिंग करेंगे। इस चीज़ को देखते हुए मेरे को तो काफ़ी बुरा लगा ये चीज़। मेरे को ये नहीं रिफंड मिल जाएगा, ये बात मैं जानता हूँ, ये प्रोडक्ट वापस हो जाएगा, मेरा वापस रिफंड आ जाएगा, लेकिन इतनी घटिया हरकत करने की क्या ज़रूरत थी इन लोगों को। अगर आप लोग सेल नहीं कर पा रहे, प्रोडक्ट नहीं बेच पा रहे, तो आप छोड़िए ना, क्यों ऑनलाइन सेल कर रहे हैं। और मेरी amazon से गुजारिश रहेगी कि इस सेलर की मैं डिटेल भी आपको बताऊंगा इस वीडियो में कि ये क्या नाम है, किस नाम से ये सेल करते हैं। इनका अकाउंट परमानेंटली ब्लॉक करना चाहिए और इनको amazon पर सेल करने की ऐसे लोगों को परमिशन नहीं देनी चाहिए जो आपके कस्टमर के साथ धोखाधड़ी करते हैं। तो दोस्तों चलिए अब चलते हैं हम amazon के अकाउंट में, जहां पे मैं अपनी ऑर्डर डिटेल दिखाता हूं। यहां पे ऑर्डर्स में जाता हूं, ऑर्डर्स में जाने के बाद सीधा amazon का ऑर्डर सेक्शन खुलेगा और अभी यहां पे हमें अपना पासवर्ड डालना है। जैसा कि आपको मैं बता रहा हूँ सभी चीज़ों का वॉइस ओवर बाद में हो रहा है। अभी हमने रिटर्न रिक्वेस्ट डाल दी, आप देख सकते हैं रिटर्न रिक्वेस्ट एक्सेप्ट भी हो गई है। तो यहाँ पे इस कैमरे की आप रेट देख सकते हैं, फ़िलहाल में इक्यावन हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये हो चुकी है। और आप देख सकती हैं इनकी कंपनी का नाम, आप पॉज करके इनकी कंपनी का नाम यहाँ पर देख सकते हैं, अपोरियो रिटेलर प्राइवेट लिमिटेड नाम से इनकी ये amazon पर नाम है, जो कि रजिस्टर नाम है। मैं दरख्वास्त करूँगा amazon से कि इसको जल्दी से जल्दी ब्लॉक कर दिया जाए, इनको यहाँ से हटा दिया जाए। ऐसी गलतियों की यही सज़ा होनी चाहिए कि ऐसे लोगों को ऑनलाइन सेल करने की परमिशन ना दी जाए। अब भाई बैक करते हैं, बैक करके आपको कुछ ऑर्डर डिटेल दिखाता हूँ। यहाँ पे व्यू ऑर्डर डिटेल में जाएंगे तो यहाँ पे आप देखते देख सकते हैं, यहाँ पे जो हमें camera पड़ा था सैंतालीस हज़ार चार सौ पचासी रुपये का हमें ये camera पड़ा था। अभी इसकी रेट बावन हज़ार के लगभग हो गई है, तो हमें सस्ता पड़ा था। तो ऐसा भी हो सकता है इन्होंने जान पूछ के गलत प्रोडक्ट भेजा हो। तो चलिए अभी चलते हैं हम फेस वीडियो पे और आगे की बातें करते हैं। अब मान के चलो हमें तो ये चीज़ मिल गई, हमने इन्फॉर्म कर दिया, चलो आप रिफंड वगैरह कर दोगे। कोई नॉर्मल इंसान हो वो ऑनलाइन शॉपिंग करे, उसके साथ ये इशू होंगे तो कैसे वो लोग इन्हें फेस करेंगे, आप लोग बताइए इस बात को। तो मेरा बड़ा माइंड अपसेट था इस चीज़ को देख के, क्योंकि मेरा बहुत ज़्यादा मन था, यूट्यूबर का बहुत मन होता है कि एक कैमरे से वीडियो बनाएं, camera खरीदें। मैं मार्केट भी गया था camera देखने के लिए, लेकिन मार्केट में क्या था, इसकी अवेलेबिलिटी थोड़ी कम थी।
और जो दुकानों पे मिल रहा था वो काफ़ी हाई रेट में बोल रहे थे। तो मैंने सोचा कि कम से कम छः सात हज़ार का अंतर आ रहा है तो मैं ऑनलाइन ही खरीद लूँ, लेकिन ऐसा होगा तो फिर कैसे काम चलेगा। तो इन चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए और अगर आपके साथ कभी ऐसा हुआ है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना और आपको ये वीडियो कैसी लगी वो भी कमेंट करके बताना। और बाकी का इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।